हेलो फ्रेंडिस चैनल में आपका फिर से स्वागत है आज के रेट में मैक्सिम्म लोग यूटूब का बहुत जादा यूज़ करते हैं और अपने सीम का मैक्सिम्म इंटरनेट डेटा वीडियो देखने में खत्म करते हैं कई बार एक से दो घंटे में ही हमारा एक दिन का पूरा डेटा खत्म हो जाता है जो की डेड़ से दो जी भी होता है हम यूटूब की सेटिंग में जाकर अपना डेटा सेव कर सकते हैं चलिए सुरू करते हैं और देखते हैं YouTube के कुछी special setting option को तो सबसे पहले YouTube को open करेंगे जैसे हम YouTube को open करते हैं आप देखते होंगे right side में top में आपके email id का जो icon है यहां पास दिखेगा उसे open कर लिजे उसके बाद आपको setting option में जाना है यहाँ पर सबको setting option दिख रहा होगा इस setting option को click करना है इसके बाद सबसे top में general option दिख रहा होगा यह general option पर आपको जाना है जिसे हैं इसे हम open करते हैं यहाँ पस आपको option दिखाई दे रहा होगा first option आपको दिखाई दे रहा होगा remind me to take a break second option है आपका remind me when it's bedtime तीक है यदि आप reminder set करना चाहते हैं कुछ समय के बाद तो इसे आप on कर सकते हैं यहाँ से जैसे हैं आप इस पर touch करेंगे यहाँ पास आप schedule set कर सकते हैं यहाँ पास आपको एक समय के बाद reminder आना शुरू हो जाएगा उसे तरह से bed time अगर आपका जो sleeping time होता है bed time होता है वो आप यहाँ से set कर सकते हैं कितने समय से कितने समय तक देना है आप से start time और end time होता है वो आप set कर सकते हैं थार्ड option आपको दिख रहा होगा appearance में आप जो dark theme होते हैं जैसे आप night में mobile ज्यादा यूज़ करते हैं तो आप dark theme का night में यूज़ कर सकते हैं यह dark theme दिख रहा होगा उसके बाद एक और important feature है यहाँ पास यहाँ पास आपको दिख रहा होगा restricted mode restricted mode में आप अगर इसे on कर देते हैं तो यह जो कुछ videos होते है हाइट potentially major video जो होते हैं वो इसे add कर देता है तो इस option का यूज़ कर सकते हैं घर में अगर बच्चे YouTube का यूज़ करते हैं YouTube देखते हैं तो इसे आप on रखिए यह 100% accurate नहीं होता बाट maximum video को यह ब्लोक कर देता इसके बाद back जाते हैं यहां पास second option जो है वो आटो प्ले का option दिख रहा होगा यह second option autoplay इसे आप open करेंगे यहां पस देखेंगे autoplay next video autoplay में क्या होता है कि जब आप YouTube से कोई गाना या वीडियो देखते हैं तो आटोमेटिक वीडियो खतम होने कवाद next video open हो जाता है अगर इसे आप off कर देंगे तो जो वीडियो आपने सेलेट किया है कि और वही वीडियो आएगा उसके बाद next video आटोमेटिक नहीं आता इसे अगर on करेंगे तो जो भी playlist में जो भी next video होता है वो आटोमेटिक आ जाता है कि उसके बाद कि option आपको दिख रहा होगा डाउनलोड का कि डाउनलोड option में जो भी वीडियो की quality होती है वो हम यह से डाउनलोड कर सकते हैं आसक इस टाइम हाई एक quality medium और लो ऐसा सेट कर सकते हैं जिस कौलिटी में आपको वीडियो डाउनलोड करना जो कि यूटूम पर ही डाउनलोड रहता है एसा नहीं कि आपके mobile फोन में वो डाउनलोड हो Strong dealer हो जाता है जिसे हम एक quality में डाउनलोड करके रख सकते हैं चब भी और अपना TV का जो एक code होता है वो आपको यहां पास mobile में टाइप करना होता है तो यह automatic YouTube से आपका जो TV है उसके YouTube से यह connect हो जाता नेच्ट आता है आपका history and privacy YouTube में जो भी चीज़े आप देखते हैं उनकी जो history है यहां से आप देख सकते हैं जो जो वीडियो आपने देखा है जो जो चीज़े आपने देखी है यहां से आप history देख सकते हैं अगर आप को history देखना है तो यहां दिख रहा है manage all activity यहां से आप आप सारी हिस्ट्री को देख सकते हैं इसके लागर आपको हिस्ट्री क्लियर करना है तो यहां पास क्लियर वाच हिस्ट्री भी आप को पॉप्शन दिखाई दे रहा होगा यहां से क्लियर वाच हिस्ट्री आप कर सकते हैं क्लियर सर्च हिस्ट्री क्लियर वाच हिस्ट्री ए कि जो भी चीज़ें यूटूब पर देखते हैं सब की जो हिस्ट्री होती हो बड़ा दो आप अपने वीडियो के डेटा होता है उसको सेव कर सकते हैं यूटूब में यहां पास आपको option दिख रहा होगा वीडियो क्वालिटी प्रिफ्रेंस थार्ड ओप्षन वीडियो क्वालिटी प्रिफ्रेंस में इसे आप उपेन करते हैं तो यहां पास देखिए बाइडिफॉल्ट जो होता है यह auto select होता है अच्छी है आपके एरिया में तो यह हाई रिजूशन की वीडियो को प्ले करने लगता जिससे हमारा डेटा जो होता है वह कुछी समय में खतम हो जाता है तो सबसे बेटर तरीका होता है कि इसको इसे जो है हम डेटा सेवर मोड पे कर लें कि नेटवर्क कैसा भी हो वीडियो की क्वालिटी जो है वो लो आये ताकि आपका जो डेटा है वो सेव आगर आप वीडियो देख रहें तो उस दोरान भी आप वीडियो की क्वालिटी को चेंज कर सकते हैं बट अगर हम इसे गाना सुनते हैं घर में ठीक है इस तरह की यह वीडियो देखते हैं तो हम डेटा से बर मोड़ पर करेंगे तो लोग वीडियोएगा जिस्से आपका जो डेटा होता है वो वो क्रीटी तो लो होती प्रीटrail चछेलई रहता है आप चाहें तो वहाँ से भी उपर वाला जो है वह आपका सिम का डेटा यूज हो रहा है अगर आप इसे डेटा को सेब करना चाहते हैं आपको आपका जो डेटा है अगर पर डे का डेट से दो जी भी है तो आप डेटा सेवर का यूज करें तो यह कुछ special options थे YouTube के setting options थे जिसकी help से हम YouTube के जो वीडियो की quality को थोड़ा कम करके देख सकते हैं ताकि हम वीडियो को ज्यादा समय तक देख सके अगर हम movie देखना चाहते हैं अगर auto रहेगा तो एक high resolution वीडियो आएगा जैसे कि मैंने बताया था कि आप चाहें तो वीडियो को पेंड करके भी उसकी quality को change कर सकते हैं इसके लिए आपको वीडियो को पेंड करना होगा वीडियो ओपेंड करके जिसे ही आप वीडियो को पेंड करते हैं तो इसके screen को touch किजिए तो right side में आपको three dots दिखाई दे रहें इस side में देखे right side में three dots दिखाई दे रहें उन थ्री dots पे आपको touch करना है तरच करने के बाद यहांस quality आपको दिखाई दे रहे होगी quality data saver में है भी यह देखे data server में है आप चाहो तो यहाँ पास auto भी कर सकते हो और चाहो तो high picture quality कर सकते हो यहाँ पास picture की जो quality होगी वह बहुत बेटर आएगी बर data यहाँ पास ज्यादा आपका जाएगा last option आपको यहाँ पास देख रहा होगा advance का यहाँ पास आप चाहो तो data setting जो हो fix कर सकते हो यहाँ पास pixel दिये हुए है आप जिस pixel में देखना चाहते हो जितना low pixel होगा वीडियो की quality उतनी ही लो होगी और data उतना ही कम आपका खतम होगा ठीक है जनरली अगर आप TV देख रहे हो टीवी से connect करके या mobile में movie देख रहे हो तो आप 360 या 480 pixel पे set कर सकते हो इस पर भी वीडियो की quality काफी अच्छी आती है और अगर ज्यादा data है ठीक है अगर wifi से आपने connect करके रखा है तो आप और resolution को यहाँ पास बढ़ा भी सकते हो धन्यवाद दोस्तो कर दोक्यवाद कर दो